रवीश कुमार इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है मैं एक चीज़ साफ करना चाहता हूं कि मैं NDTV इंडिया के मैंजिंग एंटर के तौर पे रवीश यहां पे कोई सफाई देने नहीं आया यह मैं साफ करना चाहता हूं कोई सफाई नहीं दे रहे हैं जो रव चाल चलाए जा रहे हैं और जो धंकिया दिये जा रहे रवीश कुमार को मैं चाहता हूं कि रवीश वो पूरी फेस्बुक का पूरा पोस्ट पढ़के सुनाया आप लोगों को क्योंकि हम सफाई देने यहां पर नहीं आये हैं रवीश यह मैं पहले कहना चाहता हूं लोग जननेता नहीं हो सकता है हां लेकिन 2% की वीवर्शिप वाले रवीश खुद को जनता का पत्रिकार समझते हैं तो यह दिखा दीजे यह आप देख सकते हैं कि यहां से इस तरह का बहुत मेरे खिलाफ इस्तमाल होता है कि जैसे मैंने प्रधान मंत्री की आलोचना कर दी एक के दाइतार वो क्यांटार के पास ले बिखते हैं एक तो अगर आप प्रधान मंत्री की आलोचना नहीं करते तो इसका मतलब है कि कुछ गड़बढ है प्रधान मंत्री की आलोचना करनी ही चाहिए और उपर से आपने कहा कि यह बात मैंने नहीं कही की उलटा का कि पूरा य यह नहीं है कि उनको कुछ कम मिला है, उनको भरपूर, उनको भरपूर मिला है, तो इस तरह से यह लोग चलाते हैं, और यह एक ऐसा महाल बना रहे हैं, कि कोई अवतार हुआ है, जिसकी हमें आलोचना नहीं करनी है, तो मैं नहीं मानता कोई अवतार हुआ है, मैं उसकी करते थे यूपीए के टाइम पर तब उन्होंने जाकर एक स्टोरी किया था मिड़े मील पर जब वह ने उन्होंने जाकर स्कूल में कहा था कि प्रदान मंत्री मनमौन सिंग यहां पर आके खा कर दिखा दे उस तर भी यह सारे ट्रोल आपके सबसे बड़े भक्त होते थे किसी ने उसका निकाला भी है कि जो लोग पहले मेरी तारीफ करते थे वो अब आलोचना करने लगे हैं असल में हुआ क्या है निदी की विपक्ष तो खतम कर दिया गया है आयकर और सीबी आई और खुद अपनी करनी की वज़़े से भी उनमें बहुत सारी समस्या है विपक्ष में और क्या चाहिए तो मतलब और उनको फाइदाई होगा तो यह एक बहाना बना लिया है कि मुझे लेकर आप सिंबल बना दिजिए तो सब ने अपना विपक्ष का काम मुझे आउटसोर्स कर दिया है कि बढ़ा अच्छा है यह बोल रहे है तो उसी तरह से दूसरे तरफ के लोग इसका एक एकनॉमिक हिस्सा भी है यह यूट्यू आउने इसको समझने की जरूरत है दर्शकों को भी क्या हो रहा है मैं लिख रहा हो कि मैंने प्रधान मंत्री के बारे मैं ऐसा नहीं कहा अफवाहों का तंत्र इतना व्यापक हो चुका है कि खंडन का भी आप कोई मतलब नहीं पैटर्ण यह है कि आपकी जो बात सत्ता को च राज हो जाए है जाहिर है ऐसा बोला नहीं है वरना वीडियो होता उसका भाई लोग मेरे नाम से चला रहे होते कि मैंने प्रधान मंत्री को गुंडा बोला है जो कि मैंने नहीं बोला है मैंने ऐसा बोला नहीं पर उससे किसी को क्या वाटसप इनिवर्सिटी के कबार में थेलते जाओ, तो भाई लोग थेल रहे हैं जो मरजी आ रहा है, पैटर्ण इसलिए कहा ताकि पाठक, यह जो दधिच ने इस्नमाल किया मैंने चाहता है, पर मैं करता हूँ, कुतिया कुतिय की मौत मर गई, बाद में उनका शाय कि मेरे कॉलनी में कोई कुतिया मर गई, लेकि जब वो नहीं खाती थी, तो मेरा मन नहीं लगता था, तो यह ना समझा कि वही एक्सपोर्ट है, हमें भी आता है, बहुत सारा, लेकिन उनका एक कॉमेंट रह गया था बिचारे का, नीचे, जो आल्ट न्यूस निकाल के दिखा दिया, बाद में उन्होंने वहां पर गौर इसने लेकर बीजी हो जाए, ठीक है, अब यह इसने ऐसा क्यों बला मेरे प्रधान मंत्री को, याद है एक बार प्रधान मंत्री ने कहा था, कि मीडिया हेड्लाइन बनाता है, कि BMW कार ने दलित को खुचला, ठीक, यही काम यहां इस बार हुआ है, यह पैटन में बता रहा ह आप BMW accident की सारी खबरे सर्च किजिए, कहीं आपको नहीं मिलेगा कि BMW कार ने दलित को खुचला, लेकिन वो तो कहेंगे मेरा मतलब यह नहीं था, मीडिया गलत हेड्लाइन बनाता है, मगर अगर किसी दलित को मैंने लिखा है, कि कार को क्या पता यह करें, लोगों को पता जो की जूट था, जो प्रदान मंत्री ने का था कि BMW ने दलित को कुचला, BMW कार की दुरगतना की रिपोर्टिंग में कभी भी डलित नहीं लिखा गया, ज़रूर जहां दलित को घोड़े पर नहीं चढने दिया गया, वहां दलित नहीं लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे, या राजु को घोडे पर नहीं चढ़ने दिया गया, इसका कोई मतलब है, इसका कोई मतलब नहीं, तो दलिती लिखें क्योंकि आप जातीगत कारण से एक जाती के समुने उसको घोडे पर नहीं चढ़ने गया. वो पहले होता था था ने, member of one community, sort another community. मैं लिखता हूँ कि इसलिए ऐसे बयान दिये जाते हैं, ताकि यह कहने की गुणजाईश बची रहे, कि आप बात को समझे नहीं, मगर मेरा मतलब वो नहीं था, कि आड में image के सहारे तर्क गढ़ने की कोशिश की गई, यह एक मनोवग्यानिक रणनीती के तहत किया जाता है. यही कोशिश मेरे नाम से प्रधान मंत्री को गुंडा कहना जोड कर की जा रही है, पहले किसी ने YouTube पर मेरे ही भाशन का caption लगाया, अब WhatsApp पर इससे चलाया जा रहा है, मैंने online जगत के एक हिस्से को गुंडा और हत्यारा जरूर कहा है, प्रधान मंत्री के लिए कभी ऐसे श मैंने इस तरह के काम करने वालों को गुंडा कहा है, अभी भी कह रहा हूँ ना कि प्रधान मंत्री को, आखरी है, प्लीज, नेताओं के इतने भी काम मत आई है, हमने देखा है 20 साल की पत्रकारिता में, समझे आप से जूट फैलवा कर आपका इस्तमाल हो रहा है, तुम उन तो तीन लोग, यह लाल रंग का चल रहा है, यह पी-म वाला जो है, यह आप देख सकते हैं, अलग-अलग फॉर्मेट में, आप इसमें वीडियो नहीं है, देखे, चाल देखे, कैसे आपके स्क्रीन पर आएगा, इसमें वीडियो नहीं है, और यह जाएगा, अच्छा, ऐ इसा का है, रवीश कुमार ने, लोग फिर वो गाली देने लगेंगे, और यह सारा शुरू होगा, जैसे मुझे बहुत सारे फोन आ रहे हैं, सुबह से, और वो गालीयां दे रहे हैं, ट्रोल कर रहे हैं, ठीक है, यह स्क्रीन पर यह रखी है, क्योंकि ने तो यह लोग स्क पाए, तो यह ऐसा है कि मुझे इसकी जरूरत नहीं है, आलोचना करनी चाहिए, और आज के समय में सचमु जिग्रे का काम है, उनकी आलोचना करना, क्योंकि आप कीजिये नहीं, तो तरह तरह के समर्थों को लगा के, चाटुकार पत्रकारिता के बीच में, गोधी पत्रका कि बिहार में आप जानते हैं कि कल एक पत्रकार को लूट के वक्त गोली मारी गई, बच गये हैं, शायद वो उनको कम से कम अटेंप्ट तो मर्डर था, जो शायद NDTV ने सबसे पहले ब्रेक भी किया, उसके बाद मैंने देखा कि बहुत सारे चाटुकार पत्रकार बोल रह है, वहाँ पे पत्रकार को गोली मार गई, गोरी लगई है, आप लोग क्यों नहीं केंडल लाइट वेजिल कर रहे हैं, तो लूट में गोली चलाए गई, और एक और जो लड़ती थी, आप उनके साथ हो ना हो वो अलग बात है, बेद प्रताब वैदिक ने बड़ा हैं लेकिन वहला कभी आलोचना से तो नहीं डरते देखी ये ताकि हम आलोचना करते Given. इसलिए हमें ब्रेक लेना पड़ेगा हमारे पास भी ये आलोचना करने के लिए हमको को में रिया यह इसलिए ब्रेक लेना पड़ें, ब्रेक लेтовेडा dess